नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का आज हम बात करेंगे विज्ञान के इस एपिसोड में कि जीओं के सरीर में पाई जाने वाले तारक काय तारक केंदर के बरे में जानेगे सेंट्रोसूम दो सब्दों से मिलकर बना हैं सेंट्रम सेंट्र लेटिन सब्द है बोडी या काय बोडी यूनानिस सब्द है तारक काय की खोज टीव विरी नामक एगयनिक ने सन 1888 की थी तता कोशिका के अंदर कोशिका दरवे में कोशिकां होते हैं केवल प्राणी कोशिका में केंदर केसमी सैटोपलाजम में एक तार नूमा सरचना पाई जाती है यह तारक काय केती है चुंकि तारक काय पादप जंतु कोशिका में पाया जाता है परनतु तारक काय उच पादपू में नहीं पाया जाता है निमन पादपू में जैसे सिवाल, कवाक, ब्रायो फैटा, टेडो फैटा फरन आदी में पाया जाता है तारक काय को एक एंगर्जी बाचा का सबद है सेंट्रोसोम सेंट्रोसोम को डिपलोसोम या तारक के अंदर का जाता है क्योंकि एक तारक के अंदर के अंदर दो तारक के अंदर या दो डिपलोसोम पाई जाते हैं तरक केंद्रक के चारों तरफ सबस्कोश का दिर्वय पाये जाता हैं जिसे सेंट्रों सिपियर के नाम से जानते हैं तरक केंद्रक से कुछ एक किरने या एक्सरे निकलती हैं उसे तरक्य रे या अस्टरे कहती हैं ये किरने कुछ समय बाद तरकू तंतू का निर्मान करती हैं गुन सुत्र को विप्रित रूप में ले जाने काम करती है। तारक काय के तारक केंद्रक में DNA, RNA, प्रोटीन पाय जाता है। इसमें DNA नगन तदा दिवरज के होता है। ये बात रेंडिल नमक वेगैनिक ने कही थी। तारक काय जिली रहीत सरंचना होती है। यानि कि इसमें कोई जिली नहीं होती है। सरंचना तारक काय की बेलगाड़ी के पईये या सिलेंडर वा पईये जेशी होती है। तारक केंद्र के अंदर एक शिस्क निलकाइं पाय जाती है। ये प्रिदी पर उपस्तित होती है। तार एक तंतु में तीनुप तंतु जो परतेक तंतु तेरा गोला का संचनाओं से बना होता है। यानि कि परतेका का एक तंतु सी तंतु से जुड़ा होता है। ए वैसी तंतु को कनेक्टिव या स्योजी तंतु कहते हैं। प्रिदी शिस न लिकाएं, या नाइन सुक्सम न लिकाएं,